वीडियो को किसी डैनियल नम के बेगती दोरा किसी जंगल के रास्ते से गुजरनी के दोरान रिकॉड किया गया है जिसमें उसका कहना है कि कुछी टाइम के लिए उसे उस रोट पर एक वेर्व जैसा दिखने वाला किरीचर दिखाए दिया जो रोट के किनारे बैठा हुआ दिखा दिरा था आप यह इस रोट के किनारे किसी गुजर को बैठा हुआ दिख सकते हैं जिसे वीडियो के उनर एक वेर्व बताते है वैसे अगर वीडियो को दियान से दिखा जाए तो यह दिखने में वाकई किसी वेर्व जैसा दिखा देता है लेकिन इसका अगार किसी नॉर्मल वेर्व बेर्व से काफी बड़ा दिखा देता है हाला कि कुछ लोग वीडियो को दिखने के बाद इसे डॉग मैन होने का दावा करते है तो ही कुछ लोग इस वीडियो में दिखरे इस क्रीचर को वेर्व बताते है वैसे साथ ही आप सभी की चानकारी के लिए मैं बता दो कि डॉग मेन और वेरूफ दो अलग अलग क्रीचर होते हैं डॉग मेन दिखने में किसी डॉग जैसा दिखाय देता है जो अपनी दो परोपी किसी इंसान के जैसे भी चल सकता है और वेव एक बेडिये जैसा दिखने बाला क्रिश्चर होता है या भी अपनी दोपरों पे किसी इंसान के जैसे चल सकता है खेर आप सभी का कह कहना है इस वीडियो के बारे में हमें कमेंट बॉक्स में ज़रू बताएगा तो चलिए बढ़ते हैं अपनी दूसरी वीडियो के ओर दोस्तों हमारी इस वीडियो को जरा ध्यान से देखेगा जिसमें दावा किया जा रहा है कि किसी ब्यक्ति दोरा किसी जगा पर एक बेहादर आसमाई दोसिंग वाले साप को देखा गया जिसकी उस ब्यक्ति दोरा फोरन वीडियो भी रिकोर्ड की गई है आप यहाँ पर इस साप को जाता हुआ देख सकते हैं जिसके सिर पर वाकई दोसिंग दिखा देते हैं जिसे आप इस वीडियो में साफ साफ यहाँ पर देख सकते हैं फिलाल वीडियो कहां की है इसके बारे में वीडियो में कोई वीजनकारी मोजूद नहीं है लेकिन कुछ लोग वीडियो को देखने के बाद इसे इंडिया का ही बताते हैं और वीडियो भी दिख रहे हैं इस साप को कोई इच्छादारी नाग बताते हैं तो ही कुछ के हिसाब से यह कोई रहसम इस साप भी हो सकता है केर यह कोई इच्छादारी नाग है या नहीं इसके बारे में तो मैं भी कुछ नहीं बता सकता लेकिन हाँ इस साप के सिर पर दो सिंग दिखा देते हैं जो वाकई एक बेहाद चोका देने वाली गटना है खेर तब तक के लिए चलिए बढ़ते हैं अपनी तीसरी वीडियो की ओर बेहत नाम के किसी घर के बाहर लगे CCTV कैमरे ने इस वीडियो को रिकॉट किया है जिसमें आप देखेंगे कि यहाँ पर यह मैला अपनी घर के बाहर से किसी चीज़ की आवाज सुनने के दौरान वो अपनी घर के बाहर देखेने के लिए चाती है लेकिन आचानक किसी चीज़ को देखकर यह मैला काफी डर जाती है और अपनी घर में वापस चलियाती है जिसे आप इस वीडियो में देख सकते है दरसल अगर आप इस वीडियो को द्यान से देखे तो आप यहापर एक बहुत चोटी क्रीचर को भागता हुआ देख सकते हैं जिसे देखे हैं मैला काफी डर जाती है और अपनी घर में चलियाती है वैसे अगर मैला की माने तो उसका कहना है कि यह दिखने में किसी इंसान जैसा दिखा दे रहा था लेकिन इसका कदर हम इंसानों से काफी चोटा था और साथी यह अजीब और डराहूनियों आजे भी निकाल दा था खेर अगर मैला की बताएक अनुसार देखा जाए तो यह कोई कोबलिंग भी हो सकता है जो यहाँ पर इस मैला की घर के बाहर बागता हुआ दिखा देता है जिसे यह मैला डर जाती है फिलाल आप सभी का क्या कहना है इस वीडियो के बारे में क्या इस वीडियो में जू दिखा दिया वह वाग कही कोई गोबलिंग था या कुछ और खेर कुछ लोग ऐसे जीवों के होने के दाओ को सच बताते हैं तो ही कुछ के हिसाब से गोबलिंग जैसे के रिचर एक कालपनिक जीव है असल जिन्दगी में ऐसे जीव नहीं होते है आप सभी क्या मानना है हमें कमेंट बॉक्स में जरू बताएगा तो चलिए बढ़ते हैं अपनी चोथी वीडियो के और दोस्तों हमारी इस वीडियो को भी जरा ध्यान से देखिएगा जिसे इसराहल की एरपोर्ट का बताएज जा रहा है जिस वीडियो को उस एरपोर्ट पर अलग-अलग एंगल पे लगे CCTV कैमरे ने रिकोड किया है जिसमें बताए जा रहा है कि अचानकी रहसमे तरीके से वहाँ पर मुझूद कुछ लोग गाइब होते हुए CCTV कैमरे में कैप्चर हुए है जिसकी आप यहाँ पर वीडियो देख सकते है आप यहाँ पर इन लोगों को अचानकी गाइब होता हुआ देख सकते है जिसे यहाँ पर मुझूद कुछ लोग देख काफ़ी डरते हुए यहाँ CCTV कैमरे में दिखा ज़ते है फिलाल इस वीडियो में कितनी सचाई है यह तो कोई कनभमतोर रुपे नहीं बता सका लेकिन यह वीडियो इस घटना को लेगार काफी ज़यदा वारल भी हो रही है जिस वीडियो को देखने के बाद कुछ लोग कमेंट बॉक्स में इन गायव हुए लोगों को लोग एलियन होने का दावा करते हैं उन गंसार हम लोगों के बीच एलियन मौझूद हो सकते हैं जो इनसानों के रूप में रहते हैं कहरी अबाद कितनी हद तक सही है इसके बारे में तो मैं भी कुछ नहीं कह सकता लेकिन मैं आप सभी को बता दो कि ऐसे लोगों के अचानक गायव होने की गटना है कई अलग अलग जगों से भी सामने आ चुकी हैं जिसके बारे में कोई भी आज तक सचिक जनकारी नहीं दे सका कि आखिरी ये लोग अचानक रहसमे तरीकी से कैसे गायव हो जाते हैं फिलाल कुछ लोगों का कहना है कि यह कोई अडिटिंग भी हो सकती है आप सभी को कह लगता है इस वीडियो में कितनी सचाई है और क्या आप भी मात दे है कि अलियन जैसी चीजे हमारे बीच मौझूद है तो हमें कमेंट बॉक्स में अलियन चरू लिगे तो चलिए बढ़ते हैं अपनी पाच्छी वीडियो की ओर हमारे इस वीडियो को किसी जंगल में रिकॉर्ड किया गया है जिसमें खूमने गए किसी ब्यक्ति को जंगल के बीचो बीच एक काफी बड़ा और रहसमई दिवार दिखा देती है जिसे देग यह ब्यक्ति समझने बाता किया क्या है और इस गने जंगल में इतनी बड़ी दिवार क्या कर रही है आप यह इन पेड़ों के बीच मुझूद इस ब्लैक से दिख रहे दिवार को देख सकते हैं जो काफी बड़ी दिखा देती है और वाकर यह ब्याद हैरान कर देने वाली गटना है हालकि वीडियो के ओनर भी नहीं जानते कि इस गने जंगल में यह दिवार यहां पर क्या कर रही है जिसकी यह वीडियो अपने सोसल मीडिया अकाउंट पर अफलोड कर देते हैं जो काफी जदा वारल भी हो जाती है जिस वीडियो को देखने के बाद कमेंट बोक्स में काफी लोग बताते हैं कि इस दिवार के पीछे कोई अलग दुनिया हो सकती है आप सभी को क्या लगता है आखिर इस गाने जंगल बे यह बड़ी सी दिवार क्या कर रही है और यहाँ पर इस बड़ी दिवार को क्यों बनाए गया होगा आप लोग भी हमें कमेंट बोक्स में अपनी अपनी राय चरूर बताएगा तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही उमीद है आप सभी को हमारी यह वीडियो भी बेहत बसना है होगी तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई देख यार